मैंने दोस्तों नोट्स आप सभी के लिए बना रखे हैं। गुड इवनिंग सभी को। तो मैंने आपके लिए नोट्स बना रखे हैं ताकि जिसमें मैंने हर एक टॉपिक दोस्तों डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है कि कितने मार्क्स के आपको क्या क्या चीज़ रहने वाली है, ताकि जो स्टूडेंट्स कोर्स नहीं ले सकते उनके लिए भी दोस्तों कुछ बेनिफिट हो जाए, है ना। तो पूरा का पूरा ये जो हमारा डेमो सेशन रहेगा ये पूरा इस वीक रहेगा दोस्तों, और जो कोर्स बैठेगा वो लगभग सात या आठ दिन के बाद बैठेगा, है ना। आपके पास सात आठ दिन का समय है। जब जो जब भी मैं आपका डेमो लूँगा आप इवनिंग में, वो डेमो सिर्फ कंप्यूटर का ही रहेगा और जो जीके का डेमो रहेगा वो आपको दिन को मिल जाएगा, ठीक है। तो हम अपनी क्लास को शुरू कर सकते हैं। <clears throat> देखिए, जो आपका पेपर दोस्तों जो JOA का है, जो पोस्ट कोड 965 है, जो नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को रहेगा दोस्तों। अब पैटर्न जो है टोटली चेंज हो चुका है। अब जो क्वेश्चंस आपको आएंगे दोस्तों वो आएंगे 200 क्वेश्चंस, जिसमें 120 से बढ़कर के दोस्तों जो कंप्यूटर के क्वेश्चंस हैं वो लगभग 140 से 130 के बीच में आने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> डेमो तो सबसे पहले मैंने आपको लास्ट क्लास में मेमोरी वाला दिया था, तो आपको बहुत पसंद भी आया। तो आज दोस्तों मैं डेमो नहीं बल्कि आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर के आया हूं कि किस टॉपिक से आपको कितनी सी चीज़ आएगी, और लास्ट में जाते समय आपको एक छोटा सा डेमो भी दे दूंगा कि किस तरह से जो है हम अपनी क्लासेस को कंटिन्यू करेंगे और क्या हमारा जो है पूरा का पूरा शेड्यूल रहेगा। तो देखिए, लिखने से बेहतर है दोस्तों कि मैं आपको टॉपिक्स स्क्रीन पे ही शेयर कर दूं ताकि आपको अंदाज़ा लग सके। ये मैंने दोस्तों अपने हाथ से हर एक चीज़ बहुत अच्छे से डिज़ाइन कर रखी है। आप देखेंगे जो हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं दोस्तों, उसमें दो से पांच क्वेश्चन हमको हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर से आने वाले हैं। दो क्वेश्चन दोस्तों हमको जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से आने वाले हैं, दो से पांच क्वेश्चन, ठीक है। और एक चीज का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिसको भी दोस्तों ये पीडीएफ चाहिए होगी वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, मैं पूरे की पूरी आपको दोस्तों ये कॉपी WhatsApp में सेंड कर दूंगा, ताकि जो स्टूडेंट्स कोर्स परचेज नहीं कर सकते उनको भी दोस्तों बेनिफिट हो सके। बाकी जो स्टूडेंट्स कोर्स परचेज करेंगे उसमें दोस्तों मिनिमम आपके थर्टी जो हैं टॉपिक्स कवर होंगे, जिसमें लगभग Online classes में दोस्तों हंड्रेड प्लस lectures आपके कंप्यूटर के लिए जाएंगे और हर एक लेक्चर की लेंथ लगभग दोस्तों एक घंटे रहेगी, ठीक है। हंड्रेड प्लस लेक्चर्स रहेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको ये चीज़ें बता देता हूं कि क्या क्या चीज़ें आपकी रहेंगी। हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर आएगा दोस्तों आपका दो से पांच नंबर का, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स आएगा, बिल्कुल WhatsApp में पीडीएफ मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर दो से पांच नंबर का, इनपुट डिवाइसेस दो से पांच, आउटपुट डिवाइसेस दो से पांच, मेमोरी वाला टॉपिक मैंने आपको करवा दिया था दोस्तों डेमो क्लास में, उसको देख लेना, पक्का दो से तीन सवाल हैं, श्योरिटी के साथ कह रहा हूं।
नंबर सिस्टम से तीन से पांच नंबर का आएगा, सॉफ्टवेयर से दो से पांच आएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम से दो से पांच आएगा, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज से एक से दो आएगा, एम एस वर्ड से तीन से पांच, एम एस एक्सेल तीन से पांच, एम एस पावर पॉइंट तीन से चार, एम एस एक्सेस दो से तीन। और ये पेपर जो मैंने एनालिसिस किया है दोस्तों, ये अभी तक जो भी आपके एग्जाम हुए हैं आठ सौ सतारह, नौ सौ उनतालीस, नौ सौ तीन और जो आपके प्रीवियस ईयर जैसे <clears throat> हॉर्टिकल्चर में जो आपका JOA का एग्जाम था, उन सभी को दोस्तों पेपर को एनालाइज करके आपके लिए ये चीज़ मैं लेकर के आया हूं, ठीक है। तो types of computer network, network topology, internet and services, computer security, abbreviation, H T M L, R D B M S, multimedia application, electronic mail, web publishing and browsing, computer language, IT and I T E S, C language, Java and mobile application. तो सबसे पहले तो दोस्तों मैंने आपको <clears throat> टॉपिक्स बता दिए कि हमें, हम जो हैं पूरे के पूरे इसमें क्या-क्या टॉपिक्स कवर करेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों अपने पूरे के पूरे कोर्स की, उसके बाद फिर मैं आपको डेमो दूंगा। जो दोस्तों हमारा कोर्स बैठेगा दोस्तों वो फर्स्ट ऑफ सितंबर से बैठेगा, जो हमारा फिनिश होगा दोस्तों। आप मान के चलिए जब तक आपका एग्जाम नहीं होता, वैसे हमने सोचा है कि नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर तक हम कोर्स करेंगे। अगर पेपर बाय चांस पोस्टपोन होता है तो वो कोर्स दोस्तों नाइनटीन नवंबर से बढ़कर के तब तक चला जाएगा जब तक जो है आपका एग्जाम नहीं होता। पहली बात। दूसरी बात, रोजाना आपकी दोस्तों कंप्यूटर की एक घंटे की क्लास तो लगेगी ही लगेगी, बाकी और भी क्लासेस आपकी दोस्तों रेगुलर बेसिस पर लाइव लगेंगी, ना कि रिकॉर्डेड क्लास होगी। और उसी में ही दोस्तों आपको TEST SERIES भी मिलेगी, पूरा स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, और प्रैक्टिस सेशन के लिए दोस्तों हर सैटरडे को आपको पेपर भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पूरा का पूरा कोर्स है और इसके जो चार्जेस हैं दोस्तों वो बहुत ही मिनिमम रखे हैं ताकि हर एक स्टूडेंट उसको आसानी से ले सके। और जो नहीं ले सकते दोस्तों उनके लिए भी मैंने आपको बता दिया, ऐसा नहीं है कि कमी है, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और आपको देखना पड़ेगा, टॉपिक ढूंढने पड़ेंगे, समय थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन सफलता ज़रूर मिलेगी। <clears throat> मैं बात करता हूं दोस्तों आज के एक छोटा सा टॉपिक मैं लेता हूं। मैं ये मान के चलता हूं कि किसी भी स्टूडेंट ने अभी तक कंप्यूटर नहीं पढ़ा है, जिसने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है दोस्तों उनके लिए मैंने पहले एक डेमो ले रखा है। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों वो रहेगा इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस का, ठीक है। और मैं आपको पहले ही बता रहा हूं कि ये जो आपके डेमो क्लास रहेगी, आप मान के चलिए ये सात दिन तक दोस्तों आपकी रोजाना रहेगी, ठीक है, जिसमें आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपको किस लेवल तक का जो है पढ़ाया जाएगा।
इनपुट डिवाइस क्या होता है दोस्तों, है ना? आप सभी ने, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने लैपटॉप, डेस्कटॉप आज के समय में यूज किया है। इनपुट डिवाइस क्या होता है? इनपुट डिवाइस वो होता है दोस्तों जिससे हम इनपुट देते हैं, और आउटपुट डिवाइस क्या होता है जिससे हमें आउटपुट मिलता है। जैसे मान मान लीजिए कि आपने एक गाना प्ले किया, जब आपने गाना प्ले किया तो वो जो साउंड आएगी वो कहां से आएगी? वो स्पीकर से साउंड आएगी। तो स्पीकर क्या है दोस्तों? एक आउटपुट डिवाइस है। बस इसी तरह से दोस्तों आपको पेपर में क्या आते हैं, एग्जाम्पल्स आते हैं। आपको पेपर में बहुत से सवाल आएंगे कि बताइए कि कौन सा जो है इनपुट डिवाइस डिवाइस है, कौन सा जो है आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। आपको जो है उनके सिर्फ नाम याद करने हैं। जैसे ही आपको दोस्तों इनके नाम याद हो जाएंगे तो समझ लीजिए कि आपका जो है काम बहुत आसानी से हो गया, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं दोस्तों, आप मुझे बताइए कि जो मॉनिटर है वो इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है? बताइए, जो मॉनिटर है वो इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है? बिल्कुल सही, ठीक है। आगे देखते हैं। अब मैं आपको कुछ और चीजें बताता हूं। जैसे एक चीज है दोस्तों, प्रोजेक्टर। आपने सुन रखा होगा प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर क्या है बताइए? प्रोजेक्टर क्या इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है? दोस्तों जो प्रोजेक्टर है वो एक आउटपुट डिवाइस है। प्रोजेक्टर कैसा डिवाइस है? एक आउटपुट डिवाइस है। जैसे आप देखेंगे, और अब मैं आपको एग्जांपल्स के तौर पे ही करवाता हूं, है ना, पूरे स्पेसिफिक। जैसे आपको पेपर में पूछा जाएगा कि इनपुट डिवाइस कौन से हैं और आउटपुट डिवाइस कौन कौन से हैं, ठीक है। तो इनपुट डिवाइस के नाम मैं यहां पे लिख रहा हूं, जैसे दोस्तों कीबोर्ड, है ना। कीबोर्ड से आप बटन प्रेस करते हैं वो अंदर जाता है, तो यानी वो एक इनपुट डिवाइस ही है। कीबोर्ड के बाद दोस्तों जैसे आपका अदर आता है, जैसे आप देखेंगे पॉइंटिंग डिवाइस में हमारा जो स्पेसिफिक रहता है माउस, है ना, तो माउस भी हमारा एक कैसा डिवाइस है दोस्तों, इनपुट डिवाइस है। माउस के बाद आप देखेंगे दोस्तों जो हमारा अगला आता है वो है ट्रैक बॉल। आपने गेम वगैरह जब खेली होगी ना तो आपने उसका काफी ज्यादा यूज किया होगा, ठीक है, ट्रैक बॉल, ठीक है। जब हमारी दोस्तों जो क्लासेस रहेंगी तब हमारी एनिमेशन वाली क्लासेस रहेगी, वो मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे करवाऊंगा ताकि आपके लिए एग्जांपल भी दे सकूं, है ना, वो चीज़ आसान रहेगी थोड़ा। ट्रैक बॉल के बाद रहेगी दोस्तों हमारी जॉयस्टिक, जॉयस्टिक, ठीक है। और जो टच स्क्रीन है ना दोस्तों वो भी एक हमारी इनपुट डिवाइस ही है, ठीक है। अगर आपको पेपर में पूछा जाए कि टच स्क्रीन कैसी डिवाइस है, वो भी हमारी एक कैसी डिवाइस है दोस्तों, इनपुट डिवाइस ही है, ठीक है। हाँ, आपने बहुत से शॉपिंग मॉल्स में देखा होगा दोस्तों bar code reader, bar code reader, जो बार कोड रीडर होता है दोस्तों वो भी आपकी एक कैसी डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, ठीक है। एक है दोस्तों आपका ओएमआर, ओएमआर तो आप सभी को पता है ना दोस्तों, optical mark reader. Optical mark reader से क्या होता है कि जो आपकी दोस्तों वो ओएमआर शीट होती है वो उसके थ्रू जाती है ना, और वहां वो वही चेक करती है, तो वो भी कैसी डिवाइस है, जो ओएमआर जो मशीन रहती है ऑप्टिकल मार्क रीडर, वो भी <clears throat> इनपुट डिवाइस ही है। एक चीज है दोस्तों एमआईसीआर, ये चीज देखो मैं आपको समझाता हूं कि एमआईसीआर क्या है, क्योंकि ये चीज थोड़ी समझाने वाली है, ये चीजें तो बहुत सरल हैं। अब देखो एमआईसीआर क्या होता है दोस्तों, अगर किसी स्टूडेंट ने कोई चेक जब बैंक में वो डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, तो उस चेक के नीचे दोस्तों कुछ नंबर लिख रखे होते हैं, वो नंबर कुछ डिनोट करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो फर्स्ट थ्री नंबर रहेंगे वो डिनोट करते हैं दोस्तों वहां का सिटी नेम, वो क्या डिनोट करते हैं, उस वहां का सिटी नेम। जो अगले थ्री लेटर्स डिनोट करते हैं दोस्तों वो डिपेंड करते हैं वहां का बैंक कि वहां का बैंक कौन सा है। और जो अगले थ्री लेटर्स होते हैं दोस्तों वो बताते हैं वहां उस बैंक की ब्रांच कौन सी है, उस बैंक की ब्रांच कौन सी है। तो जब भी आप चेक डिपॉजिट करते हैं दोस्तों तो वो किसके थ्रू होता है, एमआईसीआर के थ्रू, जिसकी फुल फॉर्म है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, ठीक है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके कुछ एग्जाम्पल किसके हैं, इनपुट डिवाइसेस के, है ना। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं, जैसे आपका स्मार्ट कार्ड रीडर है, जो आपका बायोमेट्रिक सेंसर होता है वो भी इसी का एग्जाम्पल है। आउटपुट डिवाइसेस के जो कुछ एग्जाम्पल हैं वो मैं आपको बता देता हूं, आ, मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, है ना। आउटपुट डिवाइसेस में आपके जैसे प्रिंटर्स आ गए, प्रिंटर्स में भी हमें फर्दर फिर आगे पढ़ना पड़ेगा कि कैसे होते हैं ना, इंकजेट होते हैं, लेजर, लेजर प्रिंटर होते हैं, प्लॉटर्स होते हैं ना। तो प्लॉटर जो जब घर वगैरह का नक्शा वगैरह बनता है ना, जो थ्री डी प्रिंटिंग होती है वो दोस्तों इसके थ्रू होती है, प्लॉटर के थ्रू होती है वो, ठीक है। और कुछ डिवाइसेस ऐसे हैं दोस्तों जो इनपुट और आउटपुट दो, दोनों होते हैं, ठीक है, वो आपको पेपर में पूछा जा सकता है, है ना। जैसे जो बस होती है, जो बस यानी कहने का मतलब है जो आपकी डाटा केबल होती है उसको कंप्यूटर की भाषा में कहते हैं बस, है ना। तो वो एक ऐसी डिवाइस है, इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइसेस हैं। दोस्तों आज का जो हमारा सेशन था दोस्तों वो बहुत छोटा सा सेशन था, जिसमें मैंने आपको बेसिकली मैं आया था आपको बताने के लिए कि जो syllabus और जो हमारा पूरा का पूरा पैटर्न रहेगा कि किस तरह से हम क्लासेस को लेंगे, और थोड़ी सी मैंने आपको इंट्रोडक्शन दी इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। रोजाना दोस्तों आपकी इसी टाइमिंग पे क्लासेस रहेंगी। अगर आपको अच्छा लगता है जिस तरह से पढ़ाया जाएगा तो आप दोस्तों कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी जानकारी डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, वहां से आप ले सकते हैं। इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए दोस्तों आपका तहे दिल से धन्यवाद। Thank you.